Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. सरकार जिस शेयर को ऑक्सीजन का ऑर्डर देने के बारे में सोच रही है, उसमें देखा जाए तो इस शेयर का नाम हमें नंबर वन पर देखने को मिलता है। और अगर इस स्टॉक को ये मेगा ऑर्डर मिल जाएगा तो क्या कुछ इस स्टॉक का परफॉर्मेंस रह सकता है, ये तो आप आगे के बारे में जानते हैं कि आउटर परफॉर्मेंस ये देगा ही देगा। लेकिन इस स्टॉक के बारे में आपका जानना बहुत ज़रूरी है कि फंडामेंटल ये स्टॉक स्ट्रांग है भी या नहीं, या सिर्फ ये न्यूज़ के चलते स्टॉक में हमें कुछ आउटर परफॉर्म दिखेगा और बाद में ये स्टॉक नीचे और जाते हुए हमें देखने को मिलेगा डाउनवर्ड ट्रेड है। तो क्या कुछ बात इस स्टॉक के बारे में हम देख लेते हैं जिससे आपको क्लियर होना चाहिए। अगर आप चाहेंगे कि इसको मेगा ऑर्डर मिल रहा है तो आप इसके अंदर लगातार खरीदारी कर लेंगे, क्योंकि अभी कम इस पे वैल्यूएशन मिल रहा होगा ऐसा आपको लगेगा, और आप इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी लेने के बारे में सोचेंगे। अगर ऑर्डर नहीं मिला तो आपका उतना जो पैसा है वो फालतू चला जाएगा। इसलिए ये कंपनी में वाकई दम है या नहीं, इसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसके नेट कैश फ्लो के बारे में बात कर लेते हैं। नेट कैश फ्लो देख सकते हैं आप, पिछले क्वार्टर में माइनस वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री देखने मिल रहा था और उसमें लगा मतलब कम बैक करते हुए स्टॉक देखने मिला फोर डिजिट्स में one thousand two hundred four crore rupees तक। ये एक ज़बरदस्त नेट कैश फ्लो देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बात कर लेते हैं हम इसके रिजर्व और सरप्लस के बारे में। रिजर्व और सरप्लस देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में इसमें लगातार अप ट्रेंड होते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब रिजर्व और सरप्लस वाइज भी स्टॉक हमें अच्छा देखने मिल रहा है। सेल्स ग्रोथ आप देखेंगे तो ये जो पिछले कई क्वार्टर हैं उनके मुकाबले तो अच्छी है, पर ये जो हाल ही का जो क्वार्टर था वहाँ से ये थोड़ा सा डाउनवर्ड ट्रेड होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। मतलब 3546 करोड़ रुपए से अब ये 2925 करोड़ रुपीस तक देखने को मिल रहा है। तो सेल्स में थोड़ी कमतरता आती हुई देखने मिल रही है। आप कॉर्पोरेट एक्शन वाइज ये स्टॉक कैसा है हम देख लेते हैं। अब तक के इसके सारे डिविडेंड्स आप देखेंगे तो 350, 350, 350 परसेंटेज के ही देखने को मिल रहे हैं। मतलब इसका एक कॉर्पोरेट एक्शन यानी कि डिविडेंड में एक स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है। विद ए परसेंट वाइज देखा जाए तो 350 का इसका देखने को मिल रहा है और सारे के सारे जान में ही हमें देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट लेवल पर आप इसके अंदर बात कर लेते हैं प्रमोटर के होल्डिंग के बारे में। प्रमोटर की होल्डिंग देखी जाए तो 75% प्रमोटर के पास देखने को मिलती है। 10.56% holding holding domestic institutional investor के पास देखने मिलती है। पब्लिक के पास भी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के तरह ही उतना ही स्टेक देखने मिलता है 10.22 का। और फॉरेन इन्वेस्टर इसमें देखा जाए तो 4.22 परसेंटेज के साथ इसके अंदर देखने को मिलते हैं। फंडामेंटली स्टॉक की बात की जाए तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इसकी रिटर्न ऑन इक्विटी 8.17% की देखने मिलती है, प्रॉफिट ग्रोथ 7.18 की, रिटर्न ऑन इक्विटी कैपिटल देखा जाए तो यहाँ पर 11.66 परसेंटेज का देखने मिलता है। और एक खास बात इस स्टॉक के अंदर देखें तो कंपनी डेप्ट फ्री देखने को मिलती है, जो कि इस स्टॉक के अंदर बहुत ही खास बात देखने को मिलती है।
और अगर इस स्टॉक को मेगा ऑर्डर मिल जाएगा जो कि ऑक्सीजन के रिलेटेड है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी ये कोविड के सिचुएशन में ऑक्सीजन की सप्लाई की कितनी किल्लत आती हुई हमें देखने को मिल रही है और जिसके चलते ये ऑक्सीजन का ऑर्डर उसको मिल जाएगा तो क्या कुछ स्टॉक का परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। Dividend yield by zero point thirty nine percent का और price earning ratio eighty four point zero four percentage का देखने को मिल रहा है। सिर्फ यहाँ पर कमतरता देखने को मिल रही तो वो है इस सेल्स ग्रोथ के अंदर हमें, बाकी कहीं भी नहीं। बाकी ये स्टॉक अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। अब इस स्टॉक के परफॉर्मेंस के बारे में जान लेते हैं। अब जैसे कि इसका फायर का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, जहां स्टॉक ऊपर की ओर जाता है, फिर से नीचे, फिर से नीचे और फिर से नीचे यहाँ पर जाते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब स्टॉक के अंदर जो ये जो वर्टिलिटी हमें बनती हुई देखने को मिल रही है, ये वाली, ये लॉन्ग टर्म का जो चार्ट पैटर्न होता है यानी कि फाइव इयर्स का या मैक्सिमम का, उसमें ऐसी सिचुएशन बनना नहीं चाहिए, लेकिन इस स्टॉक के अंदर ऐसी सिचुएशन बनते हुए हमें देखने को मिल रही है, जिसके चलते ये जो साइमंस ये जो स्टॉक है, जहाँ पर आप नाम देख सकते होगे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि साइमंस ये जो स्टॉक है इसके अंदर लॉन्ग टर्म में वर्टिलिटी नहीं देखनी चाहिए। तो ये पिछले पाँच सालों में कुछ अलग सिचुएशन रही होगी, लेकिन अभी इसको ऑर्डर मिलेगा तो इसकी सिचुएशन हमखासी बदलेगी। अगर आप इसके अदर स्टॉक के बारे में देखेंगे तो भी ये स्टॉक नंबर वन पर ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिल रहा है और ये सरकार भी इसी स्टॉक पर ज़्यादा फोकस करते हुए हमें देखने को मिल रही है फॉर the order purpose. अब जैसे कि इसके आप परफॉर्मेंस की बात कर सकते हैं ट्वेंटी थर्ड अप्रैल के, तो यहाँ पर zero twenty two percent, zero point twenty two percent की इसके अंदर तेज़ी देखने को मिली और इस स्टॉक के ऑर्डर के चलते इसके अंदर ऐसे मोमेंटम हमें बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो ये स्टॉक अदरवाइज तो हमें अच्छा देखने को मिल रहा है और आप अपने तौर से भी एनालिसिस इसके ऊपर कर सकते हैं। So thank you so much.